नमस्कार दर्शकों, Rahi न्यूज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है और मैं sonu kashyap कुछ खास आपके लिए लेकर आता हूं। और आज हमारे पास एक खास मुद्दा है सरकार को लेकर और हमारे साथ इस वक्त मौजूद है एक आंदोलनकारी जो तहसील bhagwanpur में 4 साल से धरने पर बैठे हुए हैं। तो सीधी चर्चा हम उन्हीं से करेंगे कि किस तरह की सरकार वो चाहते हैं, आखिर क्या मुद्दे थे जिनको लेकर वो 4 साल से धरने पर बैठे हुए, क्या उनके मुद्दे पूरे हुए या नहीं हुए। तो सीधी चर्चा हम करते हैं बालचंद चमार साहब से। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं ये चाहूँगा कि थोड़ा सा एक बार तो आप बताएं कि 4 साल से जो आपका मुद्दा धरने का है, धरने पर क्यों बैठे हुए आप, तो हमारे दर्शकों को एक बार फिर से बता दीजिए।
पहली बात तो मैं अपना एड्रेस ही बता रहा।
जी
मेरा नाम ताऊ बालचंद चमार साहब, हमारा एक संगठन है रास्ट्रीय चमार यूनियन,
जी।
और हम ने 3 मुद्दे ऐसे उठाए जिस तक अगर वो मुद्दे पूरे करता सरकार तो भारत के अंदर कोई भी गरीब आदमी नहीं रह सकता। हमारे मुद्दे हैं, एक तो सरकार ने एक मनरेगा रोजगार चला रखा, इसमें हमारी मांग है 500 रुपये प्रतिदिन होने चाहिए और पूरे साल रोजगार होना चाहिए, और मनरेगा से किसानों की सभी फसलों को जोड़ा जाए जिससे हमारे पूरे भारत के किसानों को लाभ मिलेगा।
जी। रोजगार मिलता रहे।
तीसरा हमारा एक मुद्दा है बहुत अच्छा, जैसे मोदी जी ने जमीनों वालों को 6000 रुपये साल दिए, ऐसे ही 6000 रुपये साल उन लोगों को भी दिया जाए जिनके पास भारत के अंदर ज़मीन नहीं है।
जी
कहाँ जाएंगे वो लोग? मतलब ज़मीन वाले को तो दे दिए, पर जिसके पास ज़मीन नहीं है वो मजदूर आदमी, अरे कम से कम उसको भी तो कुछ लाभ मिलना चाहिए।
जी, बिल्कुल मिलना चाहिए।
तो मेरा धरना करीबन ये 19/12/2016 से तहसील bhagwanpur जिला haridwar उत्तराखंड में चल रहा, और भाजपा सरकार ने आज तक इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। तो हम भारत में ऐसी सरकार चाहते हैं जो हमारे 3 मुद्दों पर उतरे और हमारे मजदूर और किसान को लाभ मिले। भारत के अंदर वो सरकार चाहिए जिससे कि हमारे किसान और मजदूर को लाभ मिले। मोदी जी ने कहा था अच्छे दिन आएंगे, बताइए कौन सा रास्ता अच्छे दिन का? तो मेरे अपने हिसाब से कोई भी रास्ता नहीं है अच्छे दिन का। अच्छे दिन का यही रास्ता है, अगर किसान की सभी फसलें मनरेगा से जोड़ी जाएं और 500 रुपये प्रतिदिन मनरेगा में हो और पूरे साल रोजगार हो, उससे मजदूर खुश होगा।
जी
और जिनके पास ज़मीन नहीं उनको भी 6000 रुपये साल मिले तो उन लोगों को लाभ मिलेगा। अच्छे दिन ऑटोमेटिक आ जाएंगे जब रोजगार। हर पार्टी का आदमी आ रहा, 4 साल हो गए बैठो तहसील में, हर आदमी यही सलाह लेता है, बालचंद जी आप बताओ सरकार कैसी चाहिएगी?
जी।
तो मेरी सबसे यही सलाह है, सरकार हम ऐसी चाहिएगी हमें जनता को जो हमारे इन 3 मुद्दों को पास करेगी। हम और मुद्दा नहीं करवा रहे। और ये सबसे अच्छा मुद्दा जो है मजदूर और किसान का है, और यहाँ मजदूर किसान ही पूरे भारत को खाना देता है तैयार करके। अगर उस पर सरकार ने ध्यान नहीं दिया तो क्या फायदा इसी सरकार से। जबकि मोदी जी 2014 में सरकार बनी थी, इन्होंने जितने भी भारत के MP MLA उनकी तनख्वाह दुगनी की। अरे उनकी तनख्वाह दुगनी बाद में कर देते, पहले किसान और मजदूर पर ध्यान दिया जाना चाहिए था मेरे हिसाब से।
अच्छा, जैसे कि लॉकडाउन में अभी प्रवासी मजदूर थे, कुछ लोग यहाँ के भी थे, बेरोजगार हो चुके हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे?
उनके बारे में जो मजदूर को रोजगार नहीं दिए जा रहा, तो मेरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से एक प्रार्थना है, मनरेगा में ध्यान दिया जा और यहाँ के हर सरकारी आदमी को, हमारे जो डीएम साहब है जिले के, उन्हें बता दिया जाना चाहिए कि मनरेगा पे ज़्यादातर जोर दे, जिस तरह के लोगों को रोजगार गांव के अंदर ही मिल जाए। एक ऐसा रोजगार मनरेगा जो गरीब आदमी इससे गुजारा कर सकता है। इबालनी फैक्ट्री सभी बंद कर दिए लोग भीड़ की वजह से, भाई कोरोना ना हो जाए, भाई बीमारी ना हो जाए।
बिल्कुल।
तो मेरी प्रधानमंत्री जी से केवल ये प्रार्थना है, इस पे अपने सरकारी लोगों को कह के ज़्यादातर ध्यान दिया जाए और ज़्यादातर इन लोगों को मनरेगा में रोजगार दिया जाए। फिलहाल सरकार ने 100 दिन का रोजगार दे रखा है, अगर एक परिवार को 100 दिन का रोजगार और सही सलामत उससे पैसे मिल जा तो अपना वो गुजारा कर सकता है। पर गुजारा जब भी करेगा जब हमारे प्रधानमंत्री हर डीएम को बताएंगे अपने राज्य में या अपने जिले में मनरेगा पर ज़्यादा ध्यान दिया जाए।
अच्छा, तो जैसे कि अभी भी मनरेगा से रोज़गार मिल रहा है, जो कितने लोगों को लगभग रोज़गार मिल रहा है ये तो हमें सबको ही पता है, लेकिन क्या 100 दिन का रोज़गार मिलने से उन लोगों का पालन पोषण अच्छे से हो रहा है?
इभाल की स्थिति देखकर सरकार ने एक नियम बना रखा है 100 दिन का। मेरी तो ये मांग है कि वो 100 दिन के बजाय पूरे साल रोजगार दिए तो ढेर अच्छा रह सके। पर जैसी भाई इभाल सरकार ने 100 ही दिन का दिया, कम से कम 100 दिन का उन लोगों को मिल तो जाना चाहिए। अब वो ब्लॉक के चक्कर काटते हैं, कहीं स्थिति मेरे सामने भी आई, कहीं गाँवों के लोग आते हैं।
जी। बहुत लोग परेशान हैं जिनका अभी तक मनरेगा से जो पैसा था मजदूरी का वो नहीं मिल पाया।
हाँ, कभी कभी ऐसा भी हो उन लोगों को परेशान किया जा। तो मेरी प्रधानमंत्री जी यही प्रार्थना है कि अपने हर डीएम को बता दिया जाए, भाई इन लोगों को परेशान ना किया जाए। ये ब्लॉक के चक्कर काटते हैं, अगर वहाँ कोई काम मांगता है तो उसको काम दिया जाना चाहिए मनरेगा से, और उसके सही सलामत पैसे जाने चाहिए।
तो इसमें कुछ ग्राम प्रधान के भी कुछ घोटाले सामने आ रहे हैं।
इसमें प्रधान की गलती तो हमें कुछ नू नहीं लगती। मजदूर काम मांग रहा, उनके खाते में पैसे चले जाए, वो कहाँ गिरा इस बात को हम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? ना प्रधान के खाते में पैसा जाता है और ना जाएगा, ये तो सीधा मजदूर के खाते में पैसा जाएगा।
जी। नहीं, सुनने में आया था कि मजदूर के खाते में पैसे आए लेकिन ग्राम प्रधान ने ही पैसे निकाल लिए।
नहीं, ऐसा तो कहीं भी नहीं है।
ऐसे हमारे पास भी बहुत सारे रिकॉर्ड्स पड़े हुए हैं।
और ठीक है, देखो ये एक पार्टी बंदी होती है, पर आज तक मनरेगा का पैसा किसी प्रधान के खाते में ना आया और ना आवेगा।
जी।
और मजदूर के खाते में पैसा आएगा, वो कहाँ गिरा, वो उसकी जिम्मेदारी होती है। करीबन 6-7 प्रदेशों के लोग जुड़ चुके हैं और मेरे इस आप उत्तराखंड में भी करीबन लाखों लोग मेरे साथ जुड़ गए इसमें, मगर मैं भीड़ नहीं लगा सकता, मैं लॉकडाउन का पालन करता हूँ।
जी।
ठीक है जी।
अच्छा, जैसे कि एक बात है कि राष्ट्रीय चमार यूनियन, आपने पूरा यूनियन को चमार साहब नाम दे दिया है, तो क्या इसमें आपके साथ में केवल चमार ही जाति के लोग हैं या फिर अदर कास्ट के भी इसमें जुड़े हुए हैं?
ये एक संगठन है और संगठन का नाम कुछ भी दे सकते हैं आदमी, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे रास्ट्रीय चमार यूनियन हमने नाम धरा है, तो एक रास्ट्रीय चमार यूनियन है, इसमें मेरे साथ सारी हर जाति के लोग जुड़े हुए हैं।
जी।
ये नहीं वो देख रहे अब इस पर चमार क्यों लिखा हुआ, पर ये तो संगठन का एक नाम दिया हमने। हमारे जो झबरेड़ा विधायक हैं देशराज करणवाल जी, उन्होंने भी ये हमारे से ही मिले और उन्होंने कहा भाई ये बहुत बड़ा अच्छा नाम किया, तो आज उन्होंने भी अपने नाम के आगे चमार साहब लगाना शुरू कर दिया।
जी। तो
भाई मेरी साथ करीबन युवा तो बहुत दूर की बात है, पर बुढ़ा जवान माताएं बहन करीबन लाखों आदमी मेरे साथ जुड़ गए और बड़े खुश हो रहे कि यार ये चमार नाम दिया, बड़े अच्छे लोग। हमारे गांव के अंदर अगर आप जाकर देख लोगे तो हर दीवार पर हर चमार ने अपने मकान पर सीधा चमार साहब लिखवा रखा। ऐसे हमारे गांव पलूनी है और अन्य लोगों को पास भी मंगाया, सबने अपना अपना वो प्रचार किया। जैसे अन्य लोग सभी लिखते हैं, कचहरी में घूम के देख लो आप, सबने अपनी जाति लिख रखी। त्यागी जी हैं, सैनी साहब हैं, कश्यप साहब हैं, तो वही हमारे अंदर उमंग उठी तो हम भी चमार साहब हैं।
हाँ। तो दर्शकों, ये हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे ताऊ बालचंद चमार साहब, जो तहसील bhagwanpur में 4 साल से धरने पर बैठे हुए हैं, केवल और केवल मनरेगा का मुद्दा लेकर। तो मनरेगा का मुद्दा बहुत बड़ा है। अगर भारत की देश की बात करें हम कि 100 दिन का रोजगार जो प्रधानमंत्री की तरफ से मिलता है हर एक, उसको ये चाह रहे हैं कि पूरे साल रोजगार मिले और दिहाड़ी को 500 रुपये कर दिया जाएगा। तो इसी तरह की तमाम जानकारी हम आपको Rahi न्यूज़ पर देते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।